हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं करें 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 तारीका फोन क्यों नहीं उठाली तारीका प्लीज फोन उठाओ डॉक्टर सालमखे को फोन करता हूं यह फोन करें लाइं को इसे गाओ और तौम तुम क्या गया थे लाइट को करता हूं तुम तुम दो यह क्या कर एंदू कर दो किसी को तुभारे बारे में नहीं बता हुगा जार गंटे ओंगे तारिका के बुछ पता नहीं चल रहा है सर तारिका का मोबाइल आसपा से लिखाई दे रहा है कहा पतंचर नहीं पता नहींए आसे, तारिका की तारिका की तारिका ताम। कविन कर दो कि पता बारे तष्व में आसे यह क beispielsweise खून कुछ वहा है तारीका कोई खून है यहां पर तक्रु जगन तक्रु जगन अरे कुछ देर पहले फोन किया था बाद देरा है कर दो देखो दरा लाइट लागा सर्फ सुचे सारे होने लगता है में स्विच आफ है में स्विच आफ है कमाले कुछो जगन सर्फ यह तो मड़ चुके हैं सर कहीं ऐसा तो नहीं कि खूनी को पता चल गया हो कि डॉक्टर जगन हमें कुछ बताने वाले थे इसलिए कुछ समझ में नहीं आ रासा पहले तारिका का गायबोना और अब जगन जी का खून वही तो तारिका तारिका जी तारिका तारिका का जीज जी खूना तारिका का एर रिंग यर रिंग? यहाँ पर? यहाँ अग फुलने का फुलने का सर दंटी जा रहे है सर सर बस दरब हाँ सर सर दंटी के वास काफी दीमी आ रहे है सर मुंटी के नीचे दवावर दवावर वो नई डाकर तारी नीचे है जल्दी खूदा इसको झाल झाल कोई जाओ कोई तारीका! कोई तारीका! मैंको! तारीका! तारीका, तुम्तीको, क्या थे वाई ए? क्या से बाहिं जातिया है? क्या थे बुछुद्धिन थे वाई जाति यह थे? और पूर्ट स्टेब मैं लाइब जारी थी मैं एक आद्मी ने एक आद्मी आया सबर्दस से मुझे क्लोनोफॉर्म सुंगाया मैंने अपने आपको चुखाने के कोशिश की और मुझे केसी ने मुझे जोर से सर से मारा यह सब उन लोगों ने उस केस की रिपोर्ट के लिए किया इस केस ने में तीन देन से उल जा रहा है समंदर के अंदर बैता वह वो लकड़ी का टुकड़ा और उसके साथ वो आदमी के कोपड़े लगता है कोई बड़ी मचली फसी है जाल में खीच खीच अरे यह तो कोई लखड़ी का टुकड़ा फसा हुआ है जाल में खीच अरे जल्दी निगाल यह तो जाल फट जाएगा खीच यह क्या अरे यह तो इंसान की कोपड़ी है जा हूएप हुआ हुआ कि एपती हुई लक्डी साधरन लकडियों से काफी अलग है क्योंकि ये लखड़ी समुद्दर के पानी में हजारों मील बहती हुई आई है समुद्र के सारे जीवन को अपने आप में समेटे हुए तो पेर सड़ों के इस लखड़ी से हमें पता चल सकता है ना कि किस किस तरह के पानी में से बहकर आई और पानी की क्या खूबियां है हाँ बॉस इसलिए मैंने प्रसिद्ध समुद्र विशेशक्र मरीन एक्सपर्ट डॉक्टर जगन को यहां पर बुलाया वो इस खोपड़ी और इस लकड़ी की जाँच करके हमें बताएंगे कि इस खोपड़ी और लकड़ी पर समुद्र के पानी का क्या-क्या और कितना कितना असर हुआ है तो यहां सर पे पीछे गोली मारे गए इस आत्मी को यह दे को बस इस सुरात को देख करके लगता है काफी नस्दीग से गोली मारी गई है सारू के क्या तो बता सकता है यह खोपड़ी कितने समय तक समुद्र में थी बस यह जो काई हमें इस लकड़ी पर से मिली है एसी ही काई इस खोपड़ी की आखों के चारों तरफ और आसपास भी है यह काई हमें बताती है कि यह लकड़ी और यह खोपड़ी काफी बरसों से समुद्र में अपना डेरा जमाय हुए थी रर तो सालुकिन साब यह भी पता चल जाएगा कि यह खोपड़ी समंधर के किस भाग मे थी और साथ ही साथ पक्के तौर पर यह भी पता चल जाएगा कि तिरे समय तक थी णाझमाल की चल सकता तरह कां को solu इस खोपड़ी पर से जितने भी बैक्टीरियाज मिलें उनका अच्छी तरह से अनलिसिस करो इससे उनकी उम्र का पता लगेगा और बाद में हम इस खोपड़ी का रीकर्स्रक्षिन करेंगे तौब पर दॉप्टर सालंक फड़ा लेट होगे अड़े जाए अन्युवे कोई बात नहीं बस यह है वो समुद्र से बैतियोई लकडी जिसके बारे मैंने आपको बताया था फ्लीज चेक इट आपको कि अठान करेंगे प्लीज उढ़ेंगे झाल अन्युखर करेंगेंगे प्लीजापको करेंगे तुमें दूल gottause कर दो कर दो अजय वाँ सर लकडी में से तेल निकलने लगा इसका मतलब यह के यह लकडी समुद्र के उस इससे में थी जहां बहुत सारा तेल बिक्रावा था और उसी में से कुछ तेल इस लकडी में सोख लिया सर पानी में इतना तिल के लगडी में सोख लिये कैसे एवर ऐसा होता ना के कोई तेल से भरा हुआ जहाज अगर समुद्र में डूब जाए तो उस जगे समुद्र में तेल ही तेल हो जाएगा शाद वैसा ही वह होगा अब मैं यह लकडी जलाता हूँ जरसल इस लकडी को जलाने से जो अलग अलग तरह की लबते उठेंगी उससे हमें समुद्र के अलग अलग हिस्सों में मिलने वाले रसाइनों के बारे में पता चलेगा अब उन रसाइनों की फोटग्राफ लैब को बेज देंगे लैब उम उन्ही में से कोई रसाइन खोपडी पर लगावा मिला तो हमें यह अब ही पता चल जाएगा के यह क्राइन कहां हुआ है सर इस खोपडी में मिले समुद्री बैक्टेरिया और अलगी के उम्र लग भाग साथ-ाथ साल है साथ-ाथ साल से समुद्र में तो इसका एक ही मतलब है कि यह कोपडी जिस आद्मी की है उसकी मोत समुद्र में दोहजार पांच में हुई है दोहजार पांच उन रिकोर्ट से में पता चल सकता तब कोपडी कहा थी? कहा से बेक parasite थी? कोई तो है लेकिन जो यह नहीं चाहता कि CID केस के ही तेहत तक पहुंचे किसी के चाने या ना चाहने से CID नहीं रुखती किया पता चला सर इस रिपोर्ट में जिसके लिए आपको ड्रग ड्रग्टर तारीका को जान से माने की कोशिश और ड्रग्टर जगन का खून हुआ द्यार रिपोर्ट के मताबिक वो खोपड़ी 35 से 40 साल के आदमी की है और वो जो लकड़ी की लप्टों के अलग-अलग फोटोग्राफ्स हमने लैब में भेजे थे उन लप्टों का केमिकल कंपोजिशन अरब मा सागर के पानी से मिलता है लेकिन उन लप्टों का केमिकल कंपोजिशन सबसे ज्यादा साउलिन समुदर तल के पानी से मिलता है इसका मतलब है सालोंखे ने कहा कि उस खोपडी के अंदर वाले हिस्से में उसे कुछ बैक्टीरिया मिली किन्वन क्रिया करने वाली बैक्टीरिया, फर्मेंटेशन करने वाली बैक्टीरिया और फिर मरीन एक्सपर डॉक्टर जगन के रिपोर्ट में ये भी बताया है उसकी खोपडी के ऊपर से कुछ फेरस ऑक्साइड के अंच मेले, फेरस ऑक्साइड, लोहे की जंग लेकिन सर, समुंदर के नीचे एक खोपडी पे लोहे की जंग कैसे आ सकती है सर? वही तो, एक खोपडी आट नौ सालों से पानी के अंदर थी और बैती हुई एक लगडी से जाकर फस गई, जिस पर से हमें तेल के भी कुछ आच मेले हो सकता ये खोपडी किसी डूबे हुए जहाज के मल्बे के नीचर दब गई हो? दूबा हुआ जहाज पता लगाना पड़ेगा पिछले साथ आट सालों में उस समुद्री हिस्से में कोई जहाज दूबा था क्या? सर यह है 1955 में सॉली बैक पॉर्टर्स ऑफ अरेबियन सी में डूबी हुई शिप जिसका नाम था मून बोर 15Y यह शिप मुंबई में होने वाली एक विशार प्रदर्शनी के लिए कुछ कीमती धरोहर, समारक, कुछ पुरानी पंडू लिपिया, स्क्रोल्स लेकर आ रहे थी और कुछ तकनीकी गरबड़ी के हुज़े से डूब गई जून 2005, करीबन 50 साल बाद हमारे सेंटर ने इस शिप की जाच का प्रोग्राम बनाया फिर? फिर क्या हुआ? जाच सफल हुई? नई सर, क्यों क्यों जाच दल के चारों लोगों में से मेरे अलावा कोई वापस लोटा ही नहीं क्या? नहीं लोटा? नहीं लोटा मतलब? मतलब ये की तीनों गोताखोर आर्केोलोजस, मेहुल, अंत्रा और रनवीर सर, उनमें से कोई भी पानी से बहार ही नहीं आया तो फिर उनका क्या हुआ? हमने उनको तलाशने की बहुत कोशिश की, पर तीनों का कुछ पता नहीं चला सिर्फ मैं ही वापस आ पाई, शायद इसलिए क्योंकि मैं उनके साथ पानी में गई ही नहीं थी तो उस वक्त आप कहां थी? मैं पानी के उपर बोट पे थी एक मिलेट, एक मिलेट, वैसे ही आप कौन है? सब, मैं डॉक्टर शिखा, मैं उस टीम की सबसे जूनियर मेंबर थी काफी दिर तक जब उनमें से कोई बाहर नहीं आया तो मैंने सेंटर इंफॉर्म किया यहां से एक रिसर्च टीम वहां पहुची और शिप का जो भी समान था उन्होंने निकाल लिया काफी दिनों तक उन सब की खोज भी की पर उन सब का कुछ पता ही नहीं चला ठीक है, डॉक्टर नेना, इस याजबर का जो भी समान आपके पास है, जो भी समान उससाब हम हमारे बीरो ले जाना चाहते हैं जाज करने के लिए हम जी सर्, वन सेकिंड हलो, जो जो, ऑफिस में आव जल्दी जो जो कॉन? सर्, इन्वेंटरी का इंचार्ज है, जो भी समान हमारे पास आता है, उसका रिकार्ड्स होई रखता है मैंडम, आपने बुलायो मुझे? हाँ, ये लोग CID से हैं और इन्हें मून बोर्ट 15Y से मिला हुआ जो भी समान है, कोई में चाहिए ठीक है, सर्, मैं आपके ओफिस में विजबा देता हूँ, क्योंकि कुछ समय लगेगा, कुछ डिटेज और गेटपास बनाने में ठीक है, कुई बाद नहें जो जो नए ये सारा सामान भज़ा है, मरीन रिसर्च सेंटर से और तुम इन सारे सामानों को लिस्स से मैच करके देख रहे हैं हाँ, सर, और रणिवीर अंतरा और मेहूल उन सब की फोटो भी भेजिये है, इमेल पे और उनके रेकॉर्ड्स भी, मैयूर वही चेक कर रहा है गुड़ काम कोर अफ्रेडी, तुम्हारा ये सब लिस्ट शेक होने के बाद में ये सारा खा सामान फोरिंसीक लाब में भेज़ो ये सर आप्टर तारिका ओके, ग्रेट, थैंक्स सर, उस खुपड़ी का रिकांस्ट्रक्शन हो गया है, डॉक्टर तारिका ने में भेजाए फेस इंप्रेशन का गुड़ मैयूर सर देखो दरावो, चेहरा छेक करो सर, ये रही उस आदमी की शेकल सर, ये रही उस आदमी की शेकल मैयूर अभरणवीर, मेहूल और अंतर, इन तीनों की शेहरे दिखाए सर, ये रहे हैं सर सर, खुपड़ी से जो शेहरा बनाए गया है वो मरीन से गाइब हुए, किसी भी आदमी से मैच निए रहा हाँ, सचिन मिल तो नहीं रहा है, फिर भी फिर भी एक खुपड़ी पर जो शेहरा बनाए ना, उसे मयूर, हमरे रेकॉर्ड्स के साथ मैच करके देखो सर, ये तो नामी जादू कर समराठ है, जो दो हजार पांच में गाइब हो गया क्या, समराठ सर इस दुनिया में नहीं रहे और हम ये जानते हैं कि आपके समराठ सर की मौद 2005 में हो गई थी 2005 जून से तो गाइब हो गयते हो 2005 में आप लोग थे, समराठ के साथ? हमने तब ही चाइन किया था और हम उनके एसिस्टेंट थे आपके, तो उनके गाइब होने से पहले की कोई खास बात आपको यान है? हाँ सर, उस वक वो ताले और जंजीर बना रहे थे जिसका हमारा जादू के सो में भी कोई काम नहीं था मैं अब उसकी फाइल दिखाता हूँ राज, समराठ सर की वो ताले और जंजीर बना रहे थे जी सर हाँ सर, मैंने उनसे एक बार ये पूछा भी था कि ये क्या है? बोल रहे थे किसी खजानी की चाबी है जिससे वो बहुत जल्दी अमीर हो जाएंगे और उनके सारे कर्ज खत्म हो जाएंगे सर, ये देखे फ़रे सर, ये ताले जैसे दिखते नहीं है लेकिन ये ताले ही है सर, चार्ज उनको अपने बनाय हुए ताले और जंजीर लेकर चले गए और हमसे कहा कि आज दौलत दर्वाजे पर आ जाएगी लेकिन सर, उस दिन के बाद वो कभी वापस ही नहीं लटे तम लोगों ने पता करने कोशिश नहीं कि? सर की थी, वो अपने पास कभी फोन भी नहीं रखते थे कोई परिवर भी नहीं था उनका हमने पॉलिस में भी रिपोर्ट की थी मगर कुछ पता नहीं चला, सुर। प्रेगर, प्रेश्ट यह कैसे हो सकता है? इसे स्कैन करते हैं अज़गर है कोट यह कैचकर है? अज़आपकर साफ, क्या हुआ? आपने रजेटली बुला है? अज़गर, जहाज में से मिलेवे सबी आर्टिपक्ट्स ये सारे धरोर कार्बन लेटिंग कर लिया है ये सबी की सबी चीजे सोल्वी शताब्दी की हैं सिर्फ एक चीज को छोड़ का इक का बात कर nell' मून बोर्ट में मिली तमाम चीजों में एक चीज सोल्वी शताब्दी की नहीं है नहीं सर इसका मतलब वो चीज मून बोट की हो इनी सकती? बिलकुल भी हो सकती और वो कोई धरोर भी नहीं है वो है एक छोटा सा हतिया यह है यह जाकू जो दो हजार दो हजार तीन में बना है सर उनिसो पच्पन में यह जाहज दूबी थी और उसमें 10-12 साल पुराना हतियार का मिलना इसका मतलब है कि समंदर के अंदर पड़ी यह मून बोट तो कुछ नकुछ तो हुआ है जब अंतरा, रन्वीर और मेहुल गाइब हुए थे दो हजार पांच में और सर सम्राथ का भी वहाँ होना कोई इत्थफाक तो नहीं है सकता सर इसका मतलब सम्राथ का कोई ना कोई संबंद जरूर है उस गठना से जिसमें रन्वीर, मेहुल और अंतरा की जान गई उस पानी के अंदर हम् हम् जहां पे इस मून बोट का मलबा पड़ा है CID की टीम अंदर चली गई है अब हमेंने खतम करना ही होगा पलत कर डाद कर दोगरी का वेंगा वेंगा कि अब दूख कर दोगब है याद थे प्रॉप 있़ непोड़री होगा ुपणा जरिए भाद कर दका है वो दो कि लुश सक कि शो कि भुश होुशeff, ए मैं अजनी टुश..? वजजी के अजनने वे रमलंगो invece भीडश में ब घ्टियो हो एको अजनी है एक रिए लग वेंगा एक करेंगे लिए ऑफ दुटए करेंगे ओवागे हैं अप्सक्राइब प्सक्राई में रिया प्सक्राए किजए भार दूर में रिया दो झाले स्टाइब टूरीर प्सक्राइब दूरूर हमें रिया जाती सिल्ग कर दोंगा। झाल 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 ईब गुरिम कर विर सकत हुए कि सवस्णारम थेपेरा जो असलिए हुआ है कि अग्यार इस गानवे हुआ है धुद दो झाले के नह दो जो सब्सक्रावारी को इसे टाले के टाले का युदक हैं तो जा है। पर धाले को के जुद आए हैं? बारे के वा प्रबढ़ और उलते हैं। प्रभाएंग, प्राएंग, इसरे पह एचर हैं। कई टर्ट दोड़र्या है how कई लुड़र्या है लुड़र्या वफ जुड़र्या भी अज़र्या है लुड़र्या है। यह जो दोनों कंकाल आप लोगों को बाद में मिलें ना, इन में से ये कंकाल मेहुल का है और ये अंत्रा का है और ये ये खोपड़ी जो सबसे पहले मिली थी, ये कंकाल समराठ का है तो फिर रनवीर, रनवीर कहां गायब हो गया अगर मेहुल, अंत्रा और रनवीर पानी से वापस नहीं आये तो रनवीर कहां गया, उसके जुलाज भी नहीं मिली हमें स्रर कहीं ये सारा चकर रनवीर का तो नहीं हो सकता है कावे स्रर फिर समराट का लेना देना इन तीनों से यही तो पता लगाना है पुर्वी कि किसके कहने पर समराट वा गया था तुके उसका बनाएवा लॉख मून बोर्ट की कमपार्ट में लगा था जो 2005 भी बना था और उसके बाद से वो गायब था सर फिर तो शिखा से दुबारा पूछ ताज करनी पड़े की वो अकेली वापस लॉट कर आई थी वो भी जिन्दा सब्ते पहले हमें मून बोर्ट प्रोजेक की वीडियो चाहिए वो भी मरीन सेंटर को जानकारी दिये भीना वदना उस वीडियो के साथ छेचाड हो सकती है और यह टेप आज राद ही चाहिए कहीं चोरी करते वक्त हमें कोई पकड़ना ले अरे सर कुछ मी नहीं होगा टेंशिन मतलो स्याइड का बैच है ना लोग उसे स्याइड का बैच दिखाएंगे और कहेंगे चोड पुलीस करने आए है पहले अंदर तो चलो सर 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 अंदर आर्काइव्स रूम में से कोई आवाज आ रही है आप लोग जा में आता हूँ मरेंगे तो साथ में मरेंगे सर कुछ होना है सर वो देखें वहाँ पर कोई है लाइट ओफ बंकर टेच हमसे पहले कोई चोड आ गया टेप चुराने के लिए एसीप साब ने हमसे कहान है कि उन्हेंने किसी और को भी टेप चुराने के लिए बोला है करेंगे लिए लिए झाल लिए लिए भिल हाथ दूपर कौन तो अकाबू तारू मैं डॉक्टर शिखा मैं उस टीम की सबसे जूनियर मेंबर की शिखा तूम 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 सब कौन हो सिएड़ी कि अ कि अ कि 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 तेखो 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 मैं लड़कियों उम्पे हाथ ने उठा था है हुआ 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 ईख़ो खिख़ो शिखा शिखा तुम इतने साथ के तुम यहां क्या कर रही हो सुप सुप मैने कुछ नहीं किया मुझे जाने दीजै सार यह जूट बॉल रही इसने इसने कोई टेप्स चूराए है टेप्स? कैसे टेप्स चुराए तुमने? सर, सर मैं बेगुना हूँ मैं बस ये नहीं चाहती थी कि वो मून बोट के टेप्स किसी और के हाथ लगे क्या है उन टेप्स में क्या है बताओ जल ले सर, वो उस टेप में सर में अपना काम कर रहे थी तभी मैंने देखा कि एक बोट सामने से आई और उसमें कुछ लोग थे सर, कुछ समय के बाद उन लोगों में से एक आदमी पानी में चला गया और फिर थोड़ी देर के बाद वो उपर आ गया और सर, जैसे ही वो उपर आया एक आदमी ने उस पर गोली चलाई और वो मर गया और फिर सर, कुछ समय के बाद वो दोनों भी पानी के अंदर चले गए मैं डर गई थी सर मुझे लगा कि उस उस कुणी ने मुझे भी देख लिया है और वो मुझे भी मार देगा मेरी बोट पे भी एक कैमरा था जिसमें सब कुछ रिकॉर्ड हो रहा था उसी रिकॉर्डिक के टेप्स लेने आई थी सर सर इसका मतलब इसमें समराट का खून होते देखा था क्योंकि उसी के सर में गोली लगी थी तुम ये टेप्स पहले भी तो चुरा सकती थी न फिर आज ही चोरी करने का क्यों सोचा तुमने उस वक्त सभी को ये लगा कि ये एक हादसा है ऐसे में वो टेप कौन देखता मुझे क्या पता था कि इतनी सालों बाद से आई डियूस दबे हुए केस की फिर से चानबिन करेगी बहुत बड़ी गल्ती की तुमने शिखा जुर्म को चुपाने की जुर्म चुपाना भी एक अप्राद होता है समझे अब तो तुमें जेल में बैठना पड़ेगा जब तक कानून तुमारा फैसला नहीं करता एक मिनिट एक मिनिट पॉस करो सचेन जो सामान हमारे पास मरीन सेंटर ने मेजा था उस डूबे हुए जाज पर जो था वो उसमें ये ये मेटल बॉक्स नहीं था ये संदूक हाँ सर ना तो ये बॉक्स लिफ्ट में था और ना ही मरीन रिसर्सेंटर से आया पर कहीं ऐसे तो नहीं कि ये मरीन सेंटर वाले ये बॉक्स छेपा रहे हम से ये भी तो हो सकताय सचेन कि ये बॉक्स मरीन रिसर्च सेंटर र nytno पॉचा ही नहीं सर फिर ये बॉक्स गहा का और इसके अंतिर ठाक्या वह सकता है पुर्वी कि कीमती समान हो उसमें पता लगाना पड़ेगा म्यूजियूम से, क्या था इस संदूक में। मुझे उननी सो पच्पन के कारवोशिप्स की पाइस चाहिए। Sir, मैं कितनी दूले। यहां पे साफ सफाई करने की सफ्त मनाई है। जीख फेला हो अभियान की, पूरी तयारी कर रखी है। Sir! Sir, यहीर इवो फाइन, कारवोशिप्स पाइए इवेट यह देखो, मेटल चेस्ट, संदूक, मूगल जवायरात से भरा हुआ संदूक, उननी सो पच्पन की लिस्ट में है, लेकिन मरीन रिसर्च सेंटर के इन्वेंटरी में नहीं है। संदूक किसी ने पानी के अंदर से ही गायब कर दी। सर, यह काम कौन कर सकता है। श्रिया, यह काम तो वही कर सकता है, जो मरा नहीं है। सर, पानी में तो सम्राट, अंतरा, मेहूल और रनवीर यह थे। वह सर, इन में से तीन के कंकाल तो मिल चुके है। सर, हो सकता है कि रनवीर भी मर गया हो और उसकी लाश मचलियों ने खाली हो या फिर पानी की भाव से उसकी लाश की दूर बह गई हो पंकजमान लिया कि ऐसा ही हुआ होगा मगर संदूख का क्या क्या उजवायराग से भरा हुआ संदूख कायब हो भी, है? जरा सोचो, समराट, म्यूल, अंतरा ये तीनों के तिनों उस जहाज में कैद थे उनके एक अंकाल तो हमें मिल गए मगर रनवीर का कुछ भी नहीं मिला इतना सा निशान तक नहीं मिला रनवीर का इसका मतलब है कुछ न कुछ तो करके रनवीर वहां से गायब हो गया उस संदूक के साथ सब क्या हुआ रनवीर का ही है पर सर अब तक तो सब यह समझते थे कि रनवीर मर चुका अगर वो जिन्दा है भी तो हम उस तक पहुंचेंगे कैसे पर एक बाद यह भी है सर कि रनवीर न उस सोने को वैसे ही बेशने की गलती नहीं की होगी पर ना अब तर पकड़ा जाता है बिलकुल तो बस पता लगाना पड़ेगा दो हजार पांच के दर्म्यान ऐसे कितने जोहरी थे जो जवाहिरात सोना चांदी गलाने का धंदा करते थे यह रनवीर जरूरूर उनी में से किसी एक के पास गया होगा वाँ सर अमरो पूरी वोशिश करें सर अब तक तो कुछ मिला नहीं सर अब कुछ पता चले सर अब कुछ पता चले तो हम आपको बताते हैं सर आईये आईये शेठानी जी इसने पहले कि वो आजाये आईये इसको तुमाए ऐसे बंद कर देता हूं गल्टी होगे आईये आईये बुली क्या काम है यही है बहुत कतरनाक जगे आईये उतर पे पीछे लगया एक नहीं समगें आपकी दुकान बहुत मुश्किल से आईये आपकी दुकान पीछे एक चोर बुर्बक पाइप आदमी लग गारा नीचे खड़ा आये दिखाता पाहिव स्था कि आयाँ इधर अभी आईये इधर आगे बुली को फोन करता हुद ह को रिय्कल सेट जीसेट जीसेट जी थी अब तो कच्छे के लारी निकले और पाड़िस को फोन नहीं करनाँ लोग पैठें भादयूमारा जो माल है यह Palak alak किसम का है अलक किसम का पताऊंगा नहीं ठिकाऊंगा आइए शिटानी जी काम कहीचा लगा आइए एक कम सही जगे प्रहा हैं आप कहां से आतमाद है वाल तु सवाल बड़े कर रहे हैं आप माल देखिए आम खाईये पेड मत कि नहीं तो बेचना है अहां से ठानी जी कह रही है बेचना नहीं है तो खरीदना है खरीदना भी नहीं तो फिर गहनों के बतले गहने लेने तो फिर आप लोग क्यों आजोए हैं बाजार में हैं मासुम मैं, कि इनारे गवाए, देखे, हम यह चाहते हैं कि आप इस अमान को भिगला दे, जब बाजार बड़े, रेट बड़े, हम धीरे-धीरे, हाले-आले, प्यार से बेचे के पई से कमाएंगी? आप कम हो जाएगा, लेकिन आपके काम के डबल रेट लगेंगे, अरे सेट जी, डबल रेट क्यों, को बड़े, यो काम पैड़े किया न, अरे कैसी बात करते हो, बहुत बात किया है, और ये जो आप लेकर आए है, ये तो चिल्लर है, दो हजार पांच में तो हमने मुगल काल करके बने विवे अर्भू रुपय के घहने और केमती धरवर को गलाया था, और किसी को कानो कान कपड तक नहीं होने दी थी, पूरे चार दिन तर चलता रहा था इंकाम, आईए मेर साथ, आईए, आईए, अरे चुन्नू, अरे सेट लोगों का कुछ माल है, गलाना है इसको कितना माल है साथ? जो जो, तुम अरे आप कहीं जा रही है क्या हम लोग तो चाहे नाश्रे से लेकर डिनर तक का पुर्गाम बना के आये थे क्या हुआते हैं आप ऐसे क्यों देखती है लगता आपने हम C.I.D. वालों को पहचाना नहीं ने ना जी कि आपके दोस्ट जो जोो हमारे साथ महीं आई लगेना उन्होंने आपकी नहीen का पता दिया हम आँ मैंने इसमंदर से मिले मुगल जवाराथ लिये थे और कौन-कौन मिला है तुम्हारे साथ इस काम में कोई नहीं था सर चोट मत बोलो तो हजार पार्ट में तुम मरीन सेंटर में थी यह नहीं तो फिर मुगल जवाराथ तुम्हारे बास कैसे आया है मैंने कुछ लोगों को सेट किया था उस टाइम मैं जुनियर विंग में थी क्या बात है आप समंदर में गई नहीं सम्राट का खून आपने किया नहीं तो पर कौन है यह जो आपकी मदद कर रहा है सर मेरे साथ थे कुछ लोग साथियों गर नाम तो होंगे ना कौन है सर अंद कोई नहीं सर सर मेरे केलियो सा किसे देख रहा है सर आप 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 कौन है बारा जाप बारा जाप जाप रनवीर ओ रनवीर रनवीर? को रनवीर? तीन तीन खून करके इतने सालों से चुपा हुआ सर में तो नहीना का मजी शिद्धान्त हूँ नाम बदा सकते हो लेकिया निमी चेहरा निमी हाँ सर मैं ही रनवीर हूँ 2005 में मैं आप मेरी टीम समंदर के इस चगह कही थी हाँ कर से कर सकते है समंदर कर दो कर दो तस Anyway समंदर कर दो मैं रहाँ आफ कि व्राफ कि आफ हाँ मैं कि याँ मैं उस चेस्ट के बारे में सिर्फ मैं, मैं जानता था और कोई नहीं, इसलिए मैंने समराट के साथ मिलकर एप्लान बनाया समराट ने मेहुल और अंतरा को मार दिया और उनकी लाश मोट में छुपा दी उसके बाद समराट को मेरे दो आद्मी ने गुली मार दी और सर मैं, मैं चेस्ट लेकर पाने की रास्ते बहार आगया सच्चाई को सामने आने में देर लग सकती है, लेकिन सच्चाई कभी छुपती नहीं समराट को उसके किये की सजा तुमने दे दी लेकिन तुम्हें सजा दिलाने के लिए समराट की कोपड़ी खुद पानी के बाहर आई तुम दोनों को तुमारे किये की सजा कानून सरूर देगा शायद भासी होगी कि अज़ भासी होगी